NEET 2020 को स्थगित करने की मांग को लेकर कुछ हफ्ते पहले ही देश के 11 अलग अलग राज्यों से छात्रों ने सुप्रीम कोर्ट में जनहित याचिका यानी कि PIL दायर की थी। छात्रों ने कोविड-19 के बढ़ते मामलों के बीच सुरक्षा कारणों की वजह से एग्जाम को पोस्टपोन करने के लिए सुप्रीम कोर्ट में याचिका दायर की। कोविड-19 महामारी के कारण NEET 2020 परीक्षा पहले ही दो बार टाल दी गई है, लेकिन अब इसे पहले से तय तारीख 13 सितंबर को ही आयोजित किया जाएगा। इस सप्ताह के शुरुआत में सुप्रीम कोर्ट ने NEET 2020 को पोस्टपोन करने की जनहित याचिका पर फैसला सुनाते हुए कहा कि अब इसे और आगे स्थगित नहीं किया जाएगा और इसे तय तारीख पर ही कंडक्ट किया जाए। नीट को पोस्टपोन करने को लेकर सुप्रीम कोर्ट में अलग अलग विचार थे। जहां एक याचिका NEET 2020 को पोस्टपोन करने की मांग कर रही थी, वहीं दूसरी याचिका में इस एंट्रेंस एग्जाम में छात्रों के भविष्य को देखते हुए और देरी न करने की मांग की गई थी। सुप्रीम कोर्ट के इस फैसले के जवाब में कुछ छात्र संगठनों और वकीलों ने पीएमओ से इस मामले में संज्ञान लेने के लिए लिखा है और NEET 2020 को पोस्टपोन करने की मांग की है। अलख आलोक श्रीवास्तव उन वकीलों में से एक हैं जिन्होंने प्रधानमंत्री कार्यालय को NEET 2020 को स्थगित करने के लिए पत्र लिखा है। अपने पत्र में उन्होंने विभिन्न बिंदुओं का उल्लेख किया है कि क्यों NEET 2020 को रद्द किया जाना चाहिए। इसी बीच में विदेश से मेडिकल की पढ़ाई करने के इच्छुक छात्रा ने दिल्ली हाईकोर्ट का दरवाजा खटखटाया है। छात्रा ने मांग की है कि विदेश से MBBS करने के लिए पूर्व निर्धारित नीट योग्यता के बिना उसे एलिजिबिलिटी सर्टिफिकेट प्रदान किया जाए। असल में छात्रा ने अपने दलील में कहा कि वो उज्बेकिस्तान से अंडर ग्रेजुएट मेडिकल कोर्स करना चाहती है और कोर्स के लिए एडमिशन की आखिरी तारीख है 20 अगस्त, लेकिन भारत में NEET 2020 परीक्षा 13 सितंबर को आयोजित की जाएगी, जिससे वो एडमिशन लेने के लिए एलिजिबिलिटी को पूरा नहीं कर पाएगी। जस्टिस वी कामेश्वर राव ने 3 हफ्ते में याचिका पर फैसले के लिए MCI को निर्देश दिए हैं। सुप्रीम कोर्ट के फैसले के बाद अभी तक ये तय है कि NEET 2020 निर्धारित तारीख 13 सितंबर को ही कंडक्ट की जाएगी और Rus Education सभी छात्रों से परीक्षा के लिए पूरी तरह तैयार रहने का आग्रह करती है।